हेलो एवरीवन, मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं सोशल लर्निंग थ्योरी। आज का टॉपिक हमारा रहेगा सामाजिक अधिगम सिद्धांत। Welcome to you TN academy YouTube channel, जहां पर आपको सारे के सारे वीडियोस देखने को मिलेंगे। इसके लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। गाइस, आज का टॉपिक है आपका, देखिए, social learning theory by Albert Bandura. तो आपको पता होना चाहिए सबसे पहली चीज कि हु इज अल्बर्ट बंडूरा। तो अल्बर्ट बंडूरा की अगर हम बात करें तो आपको ध्यान रखना बच्चों कि अल्बर्ट बंडूरा एक आपके अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट हैं, या you can say Canadian born American psychologist. Canada में जन्मे अमेरिका के एक मनोवैज्ञानिक हैं आपके अल्बर्ट बंडूरा, जो टीचिंग में अपने तीन इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशंस के लिए जाने जाते हैं। जो टीचिंग में अपने इंपॉर्टेंट तीन कंट्रीब्यूशन के लिए जाने जाते हैं, जिन्हें आप देखेंगे, आप किसी भी एग्जाम में चले जाइए, देखिए first of all social learning theory, सामाजिक अधिगम सिद्धांत। दूसरा होता है इनका Bodo doll experiment. Bodo doll experiment बहुत बार आपके पास क्वेश्चन आ जाता है कि बोडो डॉल एक्सपेरिमेंट किसका है, तो सीधा सीधा आंसर क्या होगा आपका, अल्बर्ट बंडूरा। और तीसरा ये जाने जाते हैं सेल्फ एफिशिएंसी, यानी कि जिसको आप कहते हैं आत्म, आत्म प्रभावकारिता। अगर आपको आत्म प्रभावकारिता समझ में ना आए तो ध्यान रखिएगा, इसे दूसरी भाषा में बोलते हैं नियंत्रण करने की क्षमता, करने की क्षमता। तीन चीजों के लिए जाने जाते हैं अल्बर्ट बंडूरा। एक सोशल लर्निंग थ्योरी, दूसरा आपको ध्यान रखना है बोडो डॉल एक्सपेरिमेंट, और तीसरा आपको ध्यान रखना है सेल्फ एफिशिएंसी, यानी कि आत्म प्रभावकारिता के लिए जाने जाएंगे कौन, अल्बर्ट बंडूरा। ओके बच्चों, अब देखिए अगर मैं अल्बर्ट बंडूरा के इस सोशल लर्निंग थ्योरी की बात करूं, आप सबको पता है कि हम जो भी लर्निंग करते हैं वो थ्रू टू the our क्या करते हैं, सोसाइटी या सोशल एनवायरनमेंट के थ्रू करते हैं। बट ध्यान रखिएगा कि लर्निंग में तीन चीजें बहुत बड़ा रोल प्ले करती हैं। लर्निंग में तीन चीजें बहुत बड़ा रोल प्ले करती हैं। पहला होता है आपका पर्सनल फैक्टर, यानी कि जिसको आप अपना कॉग्निटिव फैक्टर भी कह सकते हैं। दूसरा होता है आपका इन्वायरमेंटल फैक्टर, दूसरा होता है आपका इन्वायरमेंटल फैक्टर, ध्यान रखिएगा। और तीसरा होता है बच्चों आपका बिहेवियरल फैक्टर, यानी कि व्यवहारिक पक्ष। तीन चीजें बंडूरा के अनुसार सीखने में बहुत बड़ा रोल प्ले करती हैं। मैंने आपको जैसे बताया, देखिए संज्ञान, कॉग्निटिव, यानी कि जिसको आप अपना पर्सनल फैक्टर भी कह सकते हैं, जिसमें आपका नॉलेज यानी कि ज्ञान इंक्लूड हो सकता है, जिसमें आपका एक्सपेक्टेशंस, आका-, आकांक्षाएं इंक्लूड हो सकती हैं, एटीट्यूड्स यानी कि इसमें आपका रवैया, देखिए सीखने में रवैया भी बहुत बड़ी भूमिका निभाता है, एटीट्यूड भी बहुत बड़ी भूमिका निभाता है। उसके अलावा अगर हम बात करें बच्चों बिहेवियरल फैक्टर की, यानी कि व्यवहारिक तत्वों की बात करें, तो बिहेवियरल फैक्टर्स में हमारे skills, practice and self efficiency, हमारे कौशल, हमारा अभ्यास और हमारी क्षमताएं, देखिए ये किसके अंदर आती हैं, आपको ध्यान रखना है, बिहेवियरल फैक्टर के अंदर आती हैं बच्चों।
उसके अलावा अगर हम बात करें बच्चों कि सीखने में इन्वायरमेंटल फैक्टर भी बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं, यानी कि आपके वातावरणीय कारक भी बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं, और उसमें आपके सोशल नॉर्म्स होते हैं, एक्सेस ऑफ कम्युनिटी होता है और इन्फ्लुएंस ऑन अदर होता है, यानी कि आपको कितने सामाजिक नियम कानून, या आप कह सकते हैं कि हम कितनी हमारी सोसाइटी में या कम्युनिटी में या समुदाय में हमारी पकड़ है, या फिर हम कह सकते हैं कि कितना हमारा इन्फ्लुएंस है किसके ऊपर, अदर्स के ऊपर। तो ये तीन फैक्टर, ठीक है, पर्सनल फैक्टर यानी कि कॉग्निटिव फैक्टर, एनवायरमेंटल फैक्टर और तीसरे की अगर हम बात करें बच्चों तो आपका बिहेवियरल फैक्टर बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं सीखने में। ओके गाइस, अब देखिए अगर मैं बात करूं फिर से बंडूरा की, तो बंडूरा कहता है कि सोशल लर्निंग जो आपकी थ्योरी है, सामाजिक अधिगम का जो सिद्धांत है बच्चों, इसके बहुत सारे नाम होते हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे सोशल लर्निंग थ्योरी के बहुत सारे नाम होते हैं जिसको अल्बर्ट बंडूरा ने डेवलप किया था। देखिए ध्यान रखना है आप लोगों को कि इस थ्योरी को जानते हैं फैशन के नाम से। किसके नाम से जानते हैं? फैशन के नाम से भी इस थ्योरी को जानते हैं, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। देखिए पहला नाम होगा फैशन, दूसरा नाम होगा बच्चों मॉडल, दूसरा नाम क्या होगा? मॉडल, या आप कह सकते हैं मॉडलिंग, मॉडल या मॉडलिंग। और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट नाम होता है ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन। देखिए इन तीन अदर नेम्स के भी हम इस थ्योरी को जानते हैं, ध्यान रखिएगा, मॉडल, मॉडलिंग, फैशन या यू कैन से ऑब्जर्वेशन, ठीक है। थ्रू टू द ऑब्जर्वेशन ये कहता है आ, आपका बंडूरा, या थ्रू टू द कहेगा मॉडल्स, या आपसे कहेगा थ्रू टू द फैशनिंग। तो हम क्या करते हैं, चीजों को सीखते हैं, सोशल लर्निंग करते हैं। ओके चलिए, तो ये इसके अदर नेम है, फ्रीक्वेंटली एग्जाम में आ जाते हैं, fashioning theory, modelling theory, observational theory या ऑब्जर्वेशन थ्योरी, या you can say observational theory, ठीक है। आगे बढ़े अल्बर्ट बंडूरा की थ्योरी में। चलिए अब देखो बच्चों, अगर हम बात करें अल्बर्ट बंडूरा के सिद्धांत की, तो अल्बर्ट बंडूरा वही व्यक्ति है जो इंफेसिस करता है। देखिए अल्बर्ट बंडूरा की जो स्टडी है वो इंफेसिस करती है शारीरिक विकास के ऊपर। इन्होंने बेसिकली एक थ्योरी डेवलप की थी, एक एक्सपेरिमेंट किया था, और उस एक्सपेरिमेंट के आधार पे ये इस कंक्लूजन पे पहुंचते हैं। जरा गौर कीजिएगा इनका कंक्लूजन कि हमें, हमें बालकों के सामने, बालकों के सामने कभी भी हिंसात्मक, वायलेंस जिसे हम कहते हैं बेसिकली, हिंसात्मक व्यवहार नहीं करना चाहिए। देखिए, बालकों के सामने हमें कभी भी हिंसात्मक व्यवहार नहीं करना चाहिए। मतलब जो खासकर आपके पोस्ट चाइल्डहुड के बच्चे हैं, 9 10 11 12 साल के बच्चे हैं, ये कह रहा है कि यहां पर इनके सामने हमें कोई भी वायलेंस वाली एक्टिविटीज नहीं करनी चाहिए। क्यों? क्योंकि वे क्योंकि वे क्योंकि वे उसका प्रतिरूपण, अगर प्रतिरूपण समझ में ना आए, कॉपी या इमिटेशन कर लेते हैं। देखिए, बहुत बार एक कोट आपके एग्जामिनेशन में आया होगा कि हमें बालकों के सामने कभी भी कोई हिंसात्मक कार्य नहीं करना चाहिए। कौन से कार्य? हिंसात्मक कार्य, वायलेंस एक्टिविटी, क्योंकि चाइल्डहुड में हमें ध्यान रखना है कि हमारा काइनेस्थेटिक डेवलपमेंट बहुत तेजी से हो रहा होता है, तो हम जो भी चीजें हमारे मसल से या फिजिकल एस्पेक्ट से जुड़ी होती है हम उसको बहुत जल्दी सीख जाते हैं। तो ये कह रहा है वायलेंस ना नहीं करना है बच्चों के सामने, अगर करते हैं तो वो बहुत जल्दी उस वायलेंस का क्या कर लेंगे, कॉपी कर लेंगे, इमिटेशन कर लेंगे या नकल कर लेंगे। ये सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, सबसे ज्यादा बार एग्जामिनेशन में आपसे ये पूछा गया होगा, फिलर्स में भी आपके पास एग्जाम में एग्जामिनेशन में आ जाता है, चाहे आपका टेट हो, चाहे केवीएस हो, चाहे DSSSB हो, चाहे CTET हो। ओके, ठीक है, तो आपको ये कोट याद रखना है। ये कोट है आपका किस व्यक्ति का, अल्बर्ट बंडूरा का, कि वायलेंस एक्टिविटी नहीं करनी है कभी भी। क्यों? क्योंकि बच्चा उसको तुरंत क्या कर लेता है, इमिटेट कर लेता है, नकल कर लेता है या उसकी कॉपी कर लेता है बच्चों। ओके, चलिए अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ये होता है कि अल्बर्ट बंडूरा कहता है कि लर्निंग थ्योरी में आपके पास, आप कह सकते हैं कि जो आपकी लर्निंग थ्योरी है उसके अकॉर्डिंग या अल्बर्ट बंडूरा के अनुसार सीखने के चार स्टेप्स होते हैं। सीखने के यहां पर बंडूरा कहेगा चार स्टेप्स होते हैं। सबसे पहला अटेंशन, ध्यान। दूसरा होता है रिटेंशन, धारण करना। तीसरा होता है रिप्रोडक्शन, उत्पाद करना या प्रयोग में लेकर आना। और चौथा होता है मोटिवेशन, मोटिवेशन यानी कि अभिप्रेरणा। कभी-कभी चौथे में पुनर्बलन भी लिख के दे सकता है, रीइंफोर्स भी लिख के दे सकता है। तो आपको ध्यान रखना है कि अल्बर्ट बंडूरा के अनुसार ध्यान रखिएगा चार स्टेप्स होते हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम ये आपके पास सीक्वेंस में लगाने के लिए आपके एग्जामिनेशन में आते हैं, आप इनको देखिएगा प्रीवियस किसी भी पेपर में, any TET, any KVS, X Y Z. तो बच्चों आपको ध्यान रखना है, इसको एक शॉर्टकट तरीके से भी मैं आपको याद करना है, इसको सिखाऊंगा कि कैसे आप इनको शॉर्टकट तरीके से याद रख सकते हैं। तो जरा बोर्ड पे देखिए, चार स्टेप्स होते हैं। पहला होता है अटेंशन। अटेंशन का मतलब है बच्चों ध्यान।
कि देखिए जब भी कभी आप लर्निंग कर रहे हो तो पहला स्टेप है हमारा कि हमें क्या रखना, क्या किसकी जरूरत है, अटेंशन की जरूरत है। Without attention, without attention, without a focus, हमें एक फोकस रखना है अपने स्टिमुलस पर या फिर जहां से हम जिस चीज को हम सीख रहे हैं। You can say कि आप क्लासरूम में बैठे हुए हैं तो आपको फिजिकली प्रेजेंट होने के साथ साथ मेंटली रूप से भी क्या करना है, प्रेजेंट होना है। यानी कि जितना आप क्या करेंगे, फोकस करेंगे, केयरफुली लिसनिंग करेंगे, तो उतनी ज्यादा आपकी एक्टिव लर्निंग होने वाली है। इसलिए हमें ध्यान रखना है कि अल्बर्ट बंडूरा का जो पहला स्टेप होगा बच्चों अटेंशन, उसे कहा जाता है ध्यान। अब देखिए तो ध्यान में आपको ध्यान रखना है, यहां पे देखिए मैंने नीचे लिखा हुआ है कि आपको फोकस करना है किसी भी चीज पे जो आप सुन रहे हैं, सीख रहे हैं, देख रहे हैं, उस पर आपको फोकस की जरूरत है। अगला स्टेप होता है बच्चों रिटेंशन, धारण करना। देखिए रिटेन करना, धारण करना, धारण, ठीक है। अब धारण कहां करेंगे आप? मेमोरी में करेंगे। कहां रिटेन करेंगे? किसी भी चीज को कहां रिटेन करते हैं? मेमोरी में करते हैं। तो मेमोरी में रिटेन करने के लिए आपको क्या करना होता है? इनकोडिंग, डिकोडिंग, यानी कि सूचनाओं को फिर से, ठीक है, एक व्यवस्थित क्रम में लगाना होता है, या फिर आपको अपनी मेमोरी में हर चीज को क्या करना होता है, आप कह सकते हैं रिस्टैब्लिश करना, या you can say recognise करना, और you can say recall करना। तो ध्यान रखना, रिकॉग्नाइज, रिकॉल, मेमोरी, रजिस्ट्रेशन या फिर धारण करना किसके अंदर आएगा? रिटेंशन के अंदर आएगा। अब आपने देखिए किसी चीज को सीखा, अपने मेमोरी में स्टैब्लिश कर दिया, अब जरूरत है उसे रिप्रोड्यूस करने की, you can say उपयोग करने की, या उपयोग या उत्पाद, उपयोग या उत्पाद या उत्पादन, ठीक है। अब कोई चीज हमने सीखी है तो अब जब हम उसको लंबे टाइम तक तभी अपने मस्तिष्क में रख पाएंगे जब हम उसका बार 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 क्या कर रहे होंगे, प्रयोग कर रहे होंगे। देखिए आप लोग टाइम के साथ साथ आज एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कुछ टाइम बाद तैयारी छोड़ देते हैं, तो जब आप दोबारा से तैयारी शुरू करते हैं तो आप बहुत सारी चीजों को भूल चुके होते हो क्योंकि आप उसको लगातार प्रयोग नहीं करते। तो यहां पर ध्यान रखिएगा कि आपको उसका बार बार क्या करना होगा, प्रयोग करना होगा। बार बार क्या करना होगा, प्रयोग आपको करना होगा, ठीक है। और बंडूरा के अकॉर्डिंग बच्चों सबसे लास्ट स्टेप होता है मोटिवेशन, अभिप्रेरणा, कि भाई सीखने के लिए अभिप्रेरणा क्या है, एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, जिसमें आपको ध्यान रखना है कि बंडूरा फोकस करता है दो चीजों पर, एक होता है पुरस्कार और दूसरा होता है आपका क्या, रीइंफोर्समेंट, यानी कि पुनर्बलन। ओके, तो हमें ध्यान रखना है Attention, retention, reproduction, motivation. अब यहां पे गौर करो कि आप इसको शॉर्टकट तरीके से भी याद करेंगे, कोशिश करेंगे इसको शॉर्टकट तरीके से याद करने की, क्योंकि फ्रीक्वेंट आपके एग्जाम में आया हुआ है। आप कोई भी टेट का एग्जाम का प्रीवियस ईयर पेपर देखेगा, ये चार स्टेप्स लगाने के लिए आ जाते हैं, ठीक। और वहां बच्चा सबसे पहले गलती क्या करता है कि वो सबसे पहले मोटिवेशन को सबसे आगे लेकर जाता है। नो, आपको ध्यान रखना, आप एक शॉर्टकट ट्रिक याद करेंगे इस टाइप से, A R P M, A R P M, A for attention, R for retention. अब यहां पे जो पी है ना, इसको ध्यान रखिएगा, प्रोडक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है, प्रोडक्शन, ठीक है, प्रोडक्शन को, उत्पाद को, प्रक्रिया को रिप्रेजेंट कर रहा है, प्रोसेस को, ठीक है, प्रयोग को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पे जो पी है, क्योंकि आर दो बार आ रहा है तो दिक्कत हो जाएगी याद करने में, तो आपको याद करना है बच्चे ए आर पी एम, ठीक है, पीएम प्रधानमंत्री, ए आर पी एम, है ना, तो ए आर पी एम, अगर आप इसको शॉर्टकट तरीके से ऐसे याद कर लेते हैं तो गारंटी है एक नंबर आपका बिल्कुल यहाँ पे श्योर हो जाएगा। ओके बच्चों, तो अल्बर्ट बंडूरा हमें ध्यान रखना है कि अपनी थ्योरी में modelling, fashioning, observation, social learning, उसके अलावा क्या अटेंशन, रिटेंशन, रिप्रोडक्शन, मोटिवेशन पर क्या करता है, फोकस करता है। बोर्डो डॉल एक्सपेरिमेंट और उसके अलावा सेल्फ एफिशिएंसी यानी कि नियंत्रण करना या आत्म प्रभावकारिता, ये तीन कंट्रीब्यूशन अल्बर्ट बंडूरा के सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं बच्चों, ठीक है। उसके अलावा आपको ध्यान रखना है, एक और चीज याद रखेंगे कि अल्बर्ट बंडूरा कहता है कि सीखने के लिए तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। पहला होता है आपका, देखिए जरा, उसके अलावा अल्बर्ट बंडूरा तीन और चीजों पे फोकस करता है बच्चों। पहला होता है आपका स्व नियंत्रण, सेल्फ कंट्रोल, ठीक है। दूसरा होता है सेल्फ डायरेक्शन, स्व निर्देशन, और तीसरा होता है बच्चों इसमें स्व पुनर्बलन, पुनर्बलन। देखिए आपको ध्यान रखना है कि अल्बर्ट बंडूरा के सिद्धांत में तीन और चीजों पे स्पेशल फोकस किया जाता है। एक होता है सेल्फ कंट्रोल, दूसरा होता है सेल्फ डायरेक्शन यानी कि खुद को डायरेक्ट करना कि किस डायरेक्शन में हमें काम करना है, कैसे काम करना है, और तीसरा होता है आपका सेल्फ रीइंफोर्समेंट, सेल्फ रीइंफोर्समेंट, ठीक है। तो बच्चा लोग आपको ध्यान रखना है अल्बर्ट बंडूरा की थ्योरी में इससे ज्यादा चीजें आपके पास नहीं आती हैं। आप खासकर ध्यान रखेंगे कि अल्बर्ट बंडूरा की जब भी बात होगी तो आप एक बार मैं फिर से जल्दी जल्दी आपके सामने सारा का सारा रिवाइज कर देता हूं, तो आप चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस चीज को शेयर कीजिए। आपको डेली यहाँ पे वीडियोस मिलेंगे, ठीक है। आप इंस्टीट्यूट के ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं, जो मैंने आपको फर्स्ट पेज पे बताया था कि ये हमारा इंस्टीट्यूट का प्ले स्टोर पे ऐप है TN ACADEMY, आप सर्च कर सकते हैं प्ले स्टोर पे जाके। उसके अलावा हमारा यूट्यूब चैनल आप वेबसाइट पे सर्च कर सकते हैं, और any inquiry you can call on this number, ठीक है। जहां पे आपके पास सारे बैचेस होते हैं, पूरे साल भर आपके पास सारे एक्सपर्ट फैकल्टीज हैं आपके पास। चलिए, तो आज का टॉपिक था बंडूरा, यहीं पे खत्म होने वाला है। जल्दी जल्दी एक बार रिवाइज कर लीजिए, ध्यान रखिएगा। अल्बर्ट बंडूरा एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट, अमेरिक या फिर कनेडियन बॉर्न अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट हैं, जो तीन चीजों के लिए जाने जाते हैं, सोशल लर्निंग, सामाजिक अधिगम, उसके अलावा बोडो डॉल एक्सपेरिमेंट, और उसके अलावा सेल्फ एफिशिएंसी, तीन चीजों के लिए जाने जाते हैं। उसके अलावा आपने मैंने कहा था कि इस थ्योरी के अदर नेम्स होते हैं, फैशनिंग हो गया, मॉडलिंग हो गया, उसके अलावा आपका इसी थ्योरी का दूसरा नाम होता है ऑब्जर्वेशन, फैशनिंग, मॉडलिंग, ऑब्जर्वेशन, ये इसके अदर नेम्स होते हैं। अगर हम बात करें और अल्बर्ट बंडूरा के रिगार्डिंग, तो मैंने आपको कहा था कि भाई तीन फैक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं सोशल लर्निंग में। एक होता है आपका cognitive factor, you can say personal factor, दूसरा होता है आपका बिहेवियरल फैक्टर यानी कि व्यवहारिक फैक्टर, और तीसरा होता है आपका एनवायरमेंटल फैक्टर। ओके, उसके अलावा बच्चों देखिए, मैंने कहा था कि अल्बर्ट बंडूरा कहता है कि हमें बालकों के सामने कभी भी कोई हिंसात्मक कार्य नहीं करना चाहिए। ध्यान रखिएगा, ये स्टडी करता है एक चाइल्डहुड ग्रुप के बच्चों के ऊपर। उस स्टडी का एक कंक्लूजन है जिससे इसने एक कोट दिया है, और ये कोट आपके पास फ्रीक्वेंट आया है, ठीक है, और फिलर्स में भी ये कोट आपके पास आता है कि बालकों के सामने कोई भी हिंसात्मक व्यवहार नहीं करना चाहिए, वायलेंस एक्टिविटी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि बच्चे उसका इमिटेशन कर लेते हैं या बच्चे उसको कॉपी कर लेते हैं, नकल कर लेते हैं उसकी, ठीक है। तो इसलिए हमें कोई भी वायलेंस एक्टिविटी नहीं करनी है, तुरंत कॉपी कर लेते हैं बच्चे उसका। उसके अलावा हमने देखा बच्चों कि मैंने कहा था कि फोर स्टेप्स होते हैं यहाँ पे, attention, retention, reproduction and motivation. ध्यान, धारण, उत्पात और अभिप्रेरणा। ध्यान का मतलब हो गया फोकस, मोटिवेशन सॉरी रिटेंशन का मतलब हो गया धारण करना। कहां धारण करेंगे? मेमोरी में। तो मेमोरी में धारण करेंगे तो क्या होगा? रिकॉल होगा, रिकॉग्नाइज होगा, ठीक है। रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन का मतलब हो गया जब हम चीजों को क्या करेंगे, बार बार प्रयोग में लाएंगे, तब जाकर वो क्या होगा, स्टेबल होगा हमारे लिए। और लास्ट होता है मोटिवेशन, अभिप्रेरणा, जिसमें रिवॉर्ड्स एंड रीइंफोर्समेंट आता है बच्चों। और लास्ट थिंग ध्यान रखिएगा, इसकी shortcut trick A R P M, attention, retention, reproduction and motivation. Reproduction का मैंने आर ई हटा दिया, प्रोडक्शन लिखा हुआ है, तो आपको इससे भी समझ में आ जाएगा। ओके, चलिए। और बाकी मैंने कहा था कि ये व्यक्ति यानी कि अल्बर्ट बंडूरा बात करता है कि भाई थ्योरीज में स्व नियंत्रण, सेल्फ कंट्रोल, ठीक है, उसके अलावा सेल्फ डायरेक्शन और सेल्फ मोटिवेशन। तो ध्यान रखिएगा कि सेल्फ पे फोकस किया जा रहा है, यानी कि खुद से अपने आप को डायरेक्ट करने की बात की जा रही है, खुद से रीइंफोर्स होने की बात कही जा रही है, खुद पे सेल्फ कंट्रोल की बात कही जा रही है। तो ये थ्योरी थी हमारी अल्बर्ट बंडूरा की। अगले वीडियोस में मैं आपके लिए दूसरी थ्योरीज लेकर आऊंगा। चैनल को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ऐप डाउनलोड जरूर कीजिए इंस्टीट्यूट का, जहां पर आपको बहुत सारे वीडियोस देखने को मिलेंगे। फ्री ऑफ कॉस्ट वीडियोस हमारे अवेलेबल होते हैं यूट्यूब पर और हमारे ऐप्स पर। Good day.